हाय गाइस, कैसे हैं आप? मैं हूं मोनिका और आप देख रहे हैं मेरा चैनल COOK WITH MONIKA'। दोस्तों आज हम बना रहे हैं आलू के बड़े खस्ता करारे लच्छा पकौड़े बनाएंगे हम। ये देखिए ना, बारीक बारीक लच्छे बनाएंगे, इनके क्रिस्पी क्रिस्पी फटाफट से पाँच मिनट में बनने वाले पकौड़े बनाएंगे। बच्चे कुछ बढ़िया खाने का मन कर रहा है ना बच्चों का शाम को, तो ये पकौड़े बना के खिला दीजिए, खुश हो जाएंगे। मेहमानों को खिलाइए, खुश हो जाएंगे। अपने लिए भी बनाइए, चाय के साथ शाम को बनाकर खाइए। तो चलिए बना लेते हैं। इसके लिए आलू चाहिए, कच्चे आलू लीजिए, इन्हें पहले हमने छील लेना है। तो आलू ले लीजिए, कोई उबालने की कुछ ऐसे झंझट नहीं है, फटाफट से छीलिए आलू। और छीलने के बाद इन्हें धो लीजिए और फिर इनके हमने छोटे लंबे लंबे पतले पतले टुकड़े निकालने हैं। तो हमने चाकू से ही काट लेना है। पहले आप क्या करिए, पतले इनकी स्लाइस निकाल लीजिए और राउंड स्लाइस इस तरीके से आलू के काट के निकालिए और फिर इनके एक स्टैक करके एकदम इकट्ठा करके रखिए और फिर, फिर से आप इसको लंबाई में काट लीजिए। तो इसके बड़े अच्छे से हम जूलियंस निकाल लेंगे, लच्छे निकाल लेंगे। और इन्हें क्या करना है, अब आप खूब सारे, मैंने सारे आलूओं को काट लिया है और अब क्या करें, इनको निकालिए और पानी में डाल दीजिए। पानी नॉर्मल रूम टेम्परेचर का पानी है, ऐसा कोई ठंडा पानी नहीं ले रही हूँ। तो पानी में डालिए और अच्छे से धो लीजिए, अच्छे से मल के धोएंगे। आप चाहें तो दो बार पानी बदल सकते हैं। तो इन्हें अच्छे से इस तरीके से आप थोड़ा सा वॉश कीजिए और उठा कर डाल दीजिए फिर दूसरे बर्तन में, सादे बर्तन में। ये, ये देखिए इस तरीके से आप बर्तन में निकाल लीजिए। इन्हीं में हम अब बैटर बनाएंगे पकौड़े बनाने के लिए। तो देखिए सारे आलू के लच्छे मैंने निकाल लें। इसमें सबसे पहले धनिया मिला रहे हैं, हरा धनिया मिलाइए थोड़ा सा। हरी मिर्च अच्छी लगती है, अगर बच्चों के लिए बना रहे हैं ना डालिए, नहीं तो हरी मिर्च थोड़ी डालिए। एक छोटा प्याज मैंने इस तरीके से स्लाइस करके डाल दिया है क्योंकि थोड़ा एक्स्ट्रा क्रंच मिल जाएगा हमें अनियन से। आप चाहें तो स्किप कर सकते हैं। मसालों में हल्दी डालिए, थोड़ी सी लाल मिर्च टेस्ट के अकॉर्डिंग डालिए, नमक डालिए टेस्ट के अकॉर्डिंग। साथ में इसमें हम डालेंगे अब थोड़ा सा अजवाइन को, थोड़ा सा हम इसमें चाट मसाला और धनिया पाउडर मिला रहे हैं। तो मैंने पहले इसमें धनिया पाउडर मिलाया दो छोटे चम्मच। अब मैं इसमें देखिए चाट मसाला इसमें मैं इस तरीके से थोड़ा सा मैं स्प्रिंकल कर रही हूँ और जीरा भी मिलाया है। अब इसे मिक्स करेंगे। जब आप आलूओं में नमक डालते हैं तो आलू पानी छोड़ देते हैं और जैसे जैसे आपने इसे मिक्स करना है तो आपको लगेगा कि हाँ आलू जो है थोड़े गीले गीले होने स्टार्ट हो गए हैं। अब इसमें बेसन मिला रही हूँ, दो बड़े चम्मच करीब मैंने बेसन मिलाना है और बिना पानी मिलाए पहले हम ऐसे ही मिक्स करेंगे। इसे इस तरीके से हाथ से मिक्स कीजिए और फिर थोड़ा सा पानी का हम इसमें छींटा डालेंगे। अगर हम पानी नहीं डालेंगे तो बहुत मतलब सख्त बनेंगे पकौड़े, मतलब क्योंकि बेसन जो होता है वो थोड़ा ड्राई हो जाएगा, तो थोड़ा सॉफ्ट करने के लिए इसे थोड़ा पानी का छींटा दीजिए, मिक्स कीजिए। और आप फिर आप हाथ में आलू लेके देखिए कि अगर आलू जुड़ रहे हैं, अच्छे से पकौड़ा बनेगा तो पकौड़े बनाइए। देखिए अभी आलू खिलर रहे हैं, थोड़े बिखर रहे हैं, तो इसमें एक बड़ा चम्मच मैं बेसन और मिलाती हूँ और साथ ही थोड़ा पानी का छींटा दे देते हैं, एक चम्मच दो चम्मच के करीब, और फिर इसे मिक्स करते हैं। और फिर देखते हैं कि हमारे पकौड़े के लिए अच्छा सा ये बैटर जो है भजिया वाला, जो स्पेशल भजिया बन रही है ना, तो भजिया वाला बैटर तैयार है। देखिए बिल्कुल बढ़िया भजिया जो है इकट्ठी हो रही है। तो अब अब इसे गर्मा गर्म तेल में फ्राई करने वाले हैं। बस तेल पहले ही मैंने रख दिया था।
तेल में डालिए, गर्म तेल होना चाहिए लेकिन आंच को कर दीजिए कम और थोड़े थोड़े सारे पोर्शन लीजिए, हाथ से डालिए, चम्मच से डालिए, जैसे आपका दिल करता है डालिए और इसे फ्राई कीजिए। जब भजिया आप तल रहे हैं ना तो आप पहले इसे दो तीन मिनट तक बिल्कुल नहीं छेड़िए, नहीं तो बिखर जाएँगे। इन्हें पहले पकने दीजिए और फिर हल्के हाथ से पलट दीजिए। और हमने इसे एकदम करारा क्रंची करना है कि आलू के लच्छे एकदम क्रिस्पी लगे खाने में, तो मज़ेदार टेस्ट आए। बस इसे जब तक आपको करारे जितने पकौड़े चाहिए ना उतने पसंद आए तब तक तलिए। और पकौड़े दो बार तलने की ज़रूरत नहीं, एक बार में फ्राई हो जाते हैं। अगर गेस्ट आने वाले हैं तो हाफ डन करके पहले निकाल लीजिए और फिर बाद में तल सकते हैं। मैंने तो अभी हाथ के हाथ ही पकौड़ों को अच्छा क्रंची फ्राई कर लिया है। ये देखिए कितने खस्ता और बढ़िया लग रहे हैं। इन्हें सर्व कीजिए गर्मा गर्म और एकदम क्रंची रहने वाले हैं। ठंडे होंगे तब भी खस्ता रहेंगे। आलू के जो लच्छे बहुत अच्छे से क्रिस्पी हो गए हैं, बहुत अच्छा स्वाद देने वाले हैं। तो इन्हें आप ये देखिए कितने अच्छे खस्ता लग रहे हैं ना। इसमें हमने अजवाइन मिलाई है, थोड़ा प्याज मिलाया है, उससे क्रंच आ रहा है। आप चाहें तो थोड़ा लहसुन भी मिला सकते हैं अगर आपको गार्लिक अच्छा लगता है तो। इसे मैं मीठी चटनी के साथ और साथ में धनिए की खट्टी मीठी चटनी के साथ सर्व कर रही हूँ, जो कि पकौड़े और चटनियाँ और मज़ेदार तो स्वाद बढ़ ही जाता है। तो मैंने पकौड़े बना लिए, इसके साथ आप चाहें तो सर्व करते सम समय आप थोड़ा चाट मसाला स्प्रिंकल कर सकते हैं। और हाँ, आपको रेसिपी अच्छी लगी होगी, ज़रूर अच्छी लगी होगी तो अपने दोस्तों में शेयर कीजिएगा। वीडियो अच्छा लगा तो ज़रूर लाइक कीजिएगा। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।